दोस्तों, अगर आपने टमाटर के पौधे लगाए हैं तो इस समय उसमें फ्रूटिंग स्टार्ट होगी होगी। अगर आपके टमाटर के पौधे में अगर फ्रूट्स नहीं आ रहे हैं और फूल ज़्यादा आ रहे हैं और फ्रूट्स में कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं, तो आज मैं आपको एक ऐसी विधि बताऊंगा और टमाटर के पौधे की देखभाल करने के ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे कि आप टमाटर के पौधों से ढेर सारी पैदावार ले सकते हो। अगर आप छत में गार्डनिंग करते हैं तो भी बताऊंगा कि मैं आप टमाटर के पौधे किस तरीके से लगाते हैं और उसमें किस तरीके की खाद डालते हैं जिससे कि उसमें अच्छी फ्रूटिंग आप ले सकें। क्योंकि कई लोग मुझसे प्रश्न पूछते हैं कि टमाटर के पौधे में जो है हमारे फूल तो आ रहे हैं लेकिन वो फल में कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं, और हमें जो है टमाटर के जैसे हम पौधे लगाते हैं तो उसमें दो से चार टमाटर ही आते हैं। अगर आप मेरे टमाटर के पौधे देखेंगे तो इसमें देखेंगे कि आप बहुत सारे गुच्छों में जो टमाटर आए हुए हैं। उससे पहले अगर मैं टमाटर के पौधे की देखभाल से संबंधित भी आपको जानकारी दूंगा, उससे पहले जो लोग मेरे चैनल में नए जुड़े हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, ये जो मैंने टमाटर के पौधे लगाए हैं, इनको लगाए हुए दो महीना हो रहा है और देखिए इसमें फ्रूटिंग कितनी अच्छी आ रही है। ये जो है चेरी टमाटो का प्लांट प्लांट है। ये जो मैंने दो तीन प्लांट लगाए थे चेरी टमाटो के, उसमें देखिए जो जो फूल आते हैं वो सब फल में कन्वर्ट हुए हैं। देखिए ये जो गुच्छे वाला जो टमाटर होता है, ये देखिए इसमें सब जितने फूल आए थे सब फल में कन्वर्ट हुए हैं, और अभी इसमें देखिए फूल आने में लगे हैं और इसमें फल भी बहुत लग रहे हैं। तो टमाटर के पौधे में जो है आपके फूल जो आते हैं वो गिरने का मेन जो कारण रहता है, आप इसको दिन भर की धूप में नहीं रखते हैं। कई लोग जो टमाटर के पौधे लगाए थे उसमें जो है छाया रहती है, जिससे कि उसमें जो फूल होते हैं वो सब झड़ जाते हैं। अगर आप टमाटर का पौधा दिन भर की धूप में रखेंगे तो उसमें अच्छी मात्रा में आप फल ले सकते हैं। अगर आप टमाटर का पौधा आपने गमले में लगाया है, गमले की बात करें पहले, गमले में अगर टमाटर का पौधा लगाया तो उसके लिए आपको कम से कम जो है बारह इंच से ऊपर का गमला चाहिए अगर एक टमाटर के पौधे के लिए। अगर आप ग्रोइंग बैग में लगाना चाहते हैं, ग्रो बैग देखिए ये मैंने ग्रो बैग में लगा रखे, चार टमाटर के पौधे लगा रखे, इसमें दो चेरी प्लांट भी हैं। ये देखिए इसमें कितनी अच्छी फ्रूटिंग हो रही है और कुछ टमाटर इसमें पकने भी लग गए हैं। इस तरीके से चेरी प्लांट के जो टमाटो होते हैं ये बहुत टेस्टी होते हैं। तो ये मैंने दो टमाटर के पौधे लगाए हैं और इसमें फ्रूटिंग की देखिए कितनी हो रही है। हर जो फूल है वो फल में कन्वर्ट हुआ है। दोस्तों, टमाटर का जो पौधा होता है इसको अगर आपने जैसे अभी दिसंबर का महीना चल रहा है, आपने अगर दो महीने पहले इसको अक्टूबर या सितंबर में लगाया है तब इसमें जो है फ्रूटिंग स्टार्ट होगी होगी। अगर तब भी आपके फ्रूटिंग नहीं आ रही है तो सबसे मेन कारण इसका जो मैंने आपको बताया, धूप में रहना ज़रूरी है पौधे का।
और इसमें जो बीज की क्वालिटी है, बीज भी बहुत मायने रखता है। अगर बीज आपने जैसे टमाटर जो घर में आप ख़रीद के लाते हैं उसमें से अगर लगाया है तो उसकी क्वालिटी भी उतनी अच्छी नहीं होती है। अगर आप बीज मार्केट से ला रहे हैं तो उसमें अच्छी क्वालिटी के जो बीज होते हैं वही लगाएँ, तभी इसमें फ्रूटिंग अच्छी ले पाएंगे। ये मैंने जो है सीड्स एंड पॉट्स एक ऑनलाइन वेबसाइट है, वहाँ से मंगा रखे, उसमें से मैंने टमाटर के जो बीज मंगाए थे उन्हीं को लगाया देखिए, और इसमें फ्रूटिंग कितनी अच्छी हो रही है। और मेन कारण तो मैंने आपको बता दिया, इसमें जो है धूप में रखना ज़रूरी है। उसके बाद देखिए टमाटर का जो पौधा होता है उसमें जो है जड़ें जो है यहाँ देखिए ये स्टेम होती है, इसके यहाँ तक आती हैं। तो टमाटर का पौधा कभी भी आप लगाएं तो उसको जो स्टेम करीब तीन चार इंची स्टेम नीचे जानी चाहिए ज़मीन के, तभी उसमें जो है जड़ें जो है अच्छी बनेंगी और टमाटर के पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी। अगर आपने जो टमाटर का पौधा गमले में लगाया है तो उसमें आप खाद की मात्रा जो है अच्छी करेंगे तभी उसमें अच्छी फ्रूटिंग होगी। खाद की मात्रा में आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या आप गोबर की खाद यूज कर सकते हैं। ये देखिए मैंने जो किचन वेस्ट से कंपोस्ट है वो भी इसमें यूज कर रखी। और जब मैंने ये लगाया था पौधा तो इसको मैंने जो है गोबर की खाद इसमें 50% यूज करी थी, जिससे इसमें ग्रोथ भी अच्छी हुई और इसमें फ्रूटिंग भी अच्छी हुई। और एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, टमाटर के पौधे में जो जो ये पत्तियाँ होती हैं सूख जाती हैं। जब जब ये पत्तियाँ इसकी सूखते रहेंगी तो आप इसको कट करते रहिए। अगर ये पत्तियाँ सूख जाती हैं उसमें क्या होता है, कीड़े लग जाते हैं, जो मिलीबग वगैरह लगते हैं, उससे आपका टमाटर का पौधा ग्रोथ नहीं कर पाता है और इसमें फ्रूटिंग नहीं हो पाती है। उससे भी जो है फल जो है बनते नहीं है और फूल जो है जो सब गिरने लग जाते हैं। तो आप इसमें जब सूख जाते हैं इसके पत्ते तो आप उसको कट कर दीजिए। और ये देखिए स्टेम का जो इतने का हिस्सा होता है, स्टेम से लेकर ये देखिए मैंने यहाँ तक जो हिस्सा है इसका नीचे के सारे पत्ते काट दिए हैं और जो एक्स्ट्रा ब्रांच आई थी उनको सब कट कर दिया है। और इसको करीब ये देखिए इतने हिस्से से मैंने इसमें फ्रूटिंग ली है। कोई भी पौधा देख लीजिए, ये देखिए मैंने ये वाला पौधा जो लगाया है इसमें भी देखिए इतने नीचे के हिस्से जो है कट कर रखे, ये सब कट कर रखे और इतने ऊपर हिस्से से इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट ली है। तो आप जो फ्रूटिंग लेते हैं टमाटर का पौधा, वो नीचे के जो ज़मीन से लगे हुए जो ब्रांच आती हैं उनको आप कट कर दीजिए, तभी आप उसमें जो है अच्छी ग्रोथ ले पाएंगे ऊपर को। और ये कुछ मैंने देखिए देसी वैरायटी के भी टमाटर लगाए हैं, इसमें भी देखिए कितने अच्छे फल आए हैं। एक बार के मैंने हार्वेस्ट कर लिए हैं। कम से कम आठ से दस किलो आप जो है एक पौधे से ही आप टमाटर ले सकते हैं इसमें, अगर आप अच्छी से इसकी केयर करेंगे तो। टमाटर का पौधा आप लगाते हैं तो उसको सपोर्ट की भी बहुत ज़रूरत होती है। ये देखिए मैंने सपोर्ट दे रखे, आप नीचे से अगर इसमें सपोर्ट देंगे तभी ये ऊपर की इसकी ब्रांच अच्छी होगी, नहीं तो ये टमाटर का पौधा जो होता है ये जैसे यहाँ पर से अगर सपोर्ट नहीं देंगे इसको ये लटक जाता है, आपकी अच्छी फ्रूटिंग नहीं हो पाएगी उसकी वजह से। तो आप इसको कोई आ, कोई भी जैसे मैंने बांस के डंडे लगा रखे, आप कोई भी चीज़ लगा कर इसको सपोर्ट ज़रूर दीजिए। उसी प्रकार से देखिए मैंने टमाटर के पौधे में ऊपर भी सपोर्ट दे रखा है।
ये देखिए पूरा सपोर्ट दे रखा है, यहाँ से पूरा बांध रखा है, तभी इसमें जो है अच्छी फ्रूटिंग आ रही है। नहीं तो अगर इसको सपोर्ट नहीं देते तो ये सब जो है ब्रांच लटक जाती, टूट, टूटने का भी डर रहता है, जिससे इसमें आगे आप अच्छी फ्रूटिंग नहीं ले पाएंगे। तो आप सपोर्ट ज़रूर दें टमाटर के पौधे को, जिस तरीके से मैंने दिया है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जो इसमें ख़ास चीज़ मैंने प्रयोग कर रखी है, जिसकी वजह से इसमें जो फूल जो है फल में कन्वर्ट हुए हैं। दोस्तों टमाटर का जो पौधा होता है उसमें कीड़े बहुत लगते हैं। कीड़े लगने की वजह से इसके टमाटर के पौधे की ग्रोथ भी रुक जाती है और उसमें फ्रूटिंग आप नहीं ले पाओगे। तो इनको जो कीड़े वगैरह लगते हैं टमाटर के पौधे में, उनके लिए देखिए मैंने जो इंसेक्ट्स वगैरह लगते हैं उसके लिए देखिए मैंने इस चीज़ का यूज़ करा है। ये है लकड़ी की राख, जो आप लकड़ी जलाते हैं घर पे, अगर आजकल ठंड के दिन है आप लकड़ी का यूज़ करते हैं जला, जलाने में आग सेकने के लिए, तो आप इसका लकड़ी की जो राख बचती है उसको आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। जो हम मार्केट से सब्जियां लाते हैं उसमें जो है केमिकल का यूज़ होता है, तो मैं आपको केमिकल का नहीं, ये जो घरेलू उपाय है देखिए इसका यूज़ करेंगे आप लकड़ी की राख का, इस तरीके से यूज़ करना है इसको। आप कभी भी जब टमाटर का पौधा लगाते हैं उसमें जो मिट्टी बनाते हैं उसमें भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उससे भी आपके जो है इसमें कीड़े वगैरह जो लगते हैं, मतलब मिट्टी में जो कीड़ा लग जाता है, दीमक वगैरह जो लगता है या कोई और कीड़े कीटाणु लगते हैं इसमें, वो कुछ नहीं लगेगा। ये आप राख का यूज इसको डेली यूजेज पे करिए। जब भी आप इसमें खाद वगैरह देते हैं तो उसमें आप राख भी डाल दीजिए इस तरीके से ऊपर से, इसमें कीड़े नहीं लगेंगे। जो मिट्टी के कीड़े होते हैं खासकर वो नहीं लगेंगे। आप ये राख का इस्तेमाल ऊपर जो है इसकी स्टेम वगैरह जो ऊपर को ग्रोथ हो रही थी उसमें भी कर सकते हैं। इस तरीके से आप छिड़काव करेंगे इसका। आपने सुना ही होगा कभी पुराने जो लोग होते थे वो राख का इस्तेमाल करते थे, घर में जो ये कीटनाशक है इसी का यूज करते थे। इस तरीके से आप इसको छिड़काव कर देंगे तो इसमें जो ऊपर से कीड़े लगते हैं, पत्तियां जो ख़राब कर देते हैं या टमाटर का पौधा जो ख़राब होने लग जाता है, तो आप राख का यूज करेंगे तो उससे भी आपके जो कीड़े लगते हैं इसमें वो नहीं लगेंगे। टमाटर के पौधे में आपने एक चीज़ देखी होगी, जो टमाटर का जो जब टमाटर लग जाता है उसमें फल लग जाता है तो उसमें इस प्रकार से देखिए जैसे इसमें ब्लैक ब्लैक स्पॉट बन रखा है, इस प्रकार से निशान बन जाता है। तो ये ये चीज़ क्या होती है, ये चीज़ जो होती है कैल्शियम की कमी से। कैल्शियम की कमी होगी पौधे में तब भी आपके जो पौधा है ग्रोथ नहीं करेगा और फल भी उसमें पूरा अच्छे से बन नहीं पाएगा, परिपक्व नहीं हो पाएगा। तो आप ये जो मैं राख का यूज़ बता रहा हूँ, राख में कई प्रकार के विटामिन, कैल्शियम वगैरह होता है, कैल्शियम भी होता है। कैल्शियम की कमी है तो आप राख का यूज करिए। कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम सब इसमें राख में पाए जाते हैं। तो ये खाद का रूप भी होता है और इसमें जो है कीट जो लगते हैं उसके लिए भी ये बहुत अच्छी दवा है।
तो राख का इस्तेमाल ज़रूर करें अपने पौधे में। तो इस तरीके से आप अगर टमाटर के पौधे की देखभाल करेंगे तो आप भी अपने टमाटर के पौधे से भरपूर मात्रा में पैदावार ले सकते हैं। और इसमें जो कीड़े लगते हैं उसके लिए एक जो आप केमिकल का यूज़ करते हैं उसके बजाय आप नीम ऑयल जो होता है उसका यूज़ करेंगे इसमें छिड़काव के लिए, तो उससे भी जो है आपकी बहुत फसल को नुकसान होने से बच जाएगा। दोस्तों ये वीडियो आज की आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर अच्छी लगी है तो आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।